हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तों जैसा कि हम आप लोगों से बात कने वाले हैं आज का जो सेशन होने वाला है हमारा कंप्लीटली BEE के लिए होना है ठीक है तो दोस्तों हमने आप लोगों से चैप्टर 3 तक हर एक चीज़ को डिस उसे इक्जाम के बाद आप लोग यहरे क्लास बहुत ही प्रॉपर वे में चलेंगे ठीक है तो दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट कि अगर आप लोग चैनल पर नहीं आई तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बिल आइ हैं फिलाल इनको इपर इंक्रेज करिए ठीक है देखेंगा दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे अपना चैप्टर नमर फोर होगा जो जिसे हम बोलेंगे इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडक्शन चैप्टर नमर फाइब रहेंगा अब देखेंगे दोस्तों इल्याज जो हमा या फिर कोई मैगनेटिक फिल्ड होगा उसमें कोई कंड़क्टर रख देंगे तो उस कंड़क्टर पे हमारा करेंट का क्या प्रभाव पढ़ेगा ठीक है तो देखेंगे दोस्तों इसको भी जहान में रखेंगे हम उसके बाद हमारा मैगनेटिक सर्कीट आजाएगा जो क कि अपलगों कर दो यहां पर लोगों की जो है बहुत ही कम ही खेंगी ठीक है बाकी हर्य क्लास हो दो सब्सक्राइब कर लेंगे बहुत ही वेनिफीसियल रहें दोस्तों के वल हो कोर्स की फीज की मैं बात करूंगा तो केवल और केवल 99 रुपए में आप लोगो को जितने आपके electrical engineering course subject है चाहे हमारा physics 2 हो चाहे हमारा basic electrical engineering हो चाहे हमारा analog electronics हो दोस्तों सबसे जादा जो बैक लगने वाला subject होता है इन ही में होता है ठीक है तो इन subjects को हम कैसे clear करें अब मैं आप लोग बता दू मैत की वी classes आप लोग को study Megapoint के official app अलग से देखने को मिल जाएगी ठीक है तो वहाँ पे आप लोग हर एक चीज को देख पाओगे दोस्तों बट आप लोग को course को नहीं मिलेगा ठीक है इसारी चीज़े हमारे ऐसे ही clear होती चलें फिलहाल इसका सलेबस फोड़ा बड़ा है ठीक है यहां पर completely हमें 8 chapter पढ़ना है दोस्तों बताईगा कि 8 chapter हमें 4 महीने में ही पढ़ना है ठीक है तो इन चीज़ों को आप लोग को अच्छे से क्या करना है हमें जब चीज़े हमारी हो रही है तभी हमरी हर एक चीज़ को क्या कर लें complete कर लें ठीक है तो दोस्तों इसका बहुत बड़ा benefit होगा अगर आप लोग को जोइन करते हैं देखेगा आगे चलके आप लोग हर एक चीज़ का पता चलेगा ही कि मैंने कोर्स जोइन किया था सर मुझे इतना पायदा हुआ ठीक है अगर बैक लग जाएगा भाई तो 500 रुपए देखे आप लोग रीचेक करवा हुए मैं कोई मतलब की हड़का नहीं रहा हूं कि आप लोग को demotivate कर रहा हूं मेरा इसका कोई मतलब नहीं भाई आप कोर्स रुपए लग जाएगा ठीक है दो सब्जेक्ट में लगा तो 120 रुपए उसका चला गया ठीक है अगर हमारा रीचेक करवाना है दोसों तो उसके लिए 500 रुपए लगता है तो 500 रुपए में दोस्वों हम बता रहे हैं कि आपना हर एक सब्जक्ट को पड़ सकते हो ठीक है अगर दो सब्जेक्ट में लग गया तो एक हजार रुपए गया और एक हजार में दोस्तों कम्प्लीट आप लोगो हर एक समिस्टर आप लोग पड़ पाओगे मेरी या रांटी है ठीक है आप लोगों सबसे पाहले हम बात करेंगे लेकिन यहांपर मैगनेट कICK की जाएगई तो सभी लोगों को पत है दोस्तों कि मैगनेट का काम क्या होता है जिसे हम हिंदी में चुमबक बोलते हैं ठीक है इसे और कुछ नहीं समझेंगे भाई चुमबक यानि मैगनेट ठीक अब देखें कि मैगनेट का काम क्या होता है दोस्तों यह किसी वस्तु को क्या करता है आकरसित या प्रतिकरसित करने यहाँ किसी वस्तू को आकरसित और काम करता है किवल यह यहाँ और यह। प्रक्रम के बारे में चोटा सा सा ? इस यहाँ इस की अगर वाद करूंगा इस क कालर कैसा होता है यह आँ काला रंग का होता है ठीक है अगर मैं पूछो magnet किसे कहते हैं तो लिखेंगे इसमें आकरसड और प्रतिकरसड का गुण पाया जाता है ठीक है प्रतिकरसड का गुण पाया जाता है नोट्स जब बनाएंगे दोस्तों सबसे पहले इसको भी लिख लेंगे आप लोग ठीक है मैंने क्या कहा magnet में आप लोग दो पाया जाता है यानि कहने की बाते है दोस्तों कि अगर हम बात करेंगे आकरसड कब होगा दोस्तों और प्रतिकरसड कब होगा तो दोस्तों मैं अहां पर एक magnet की बात करता हूँ magnet बिसकली आप लोगों ने गोला टाइप का देखा होगा जो कि आप लोग अपने घर में यूज किये हुई है बाजा होगा ठीक है बाजा मतलब रेडियो जिसे बोलते हो ठीक है रेडियो हो गया और डिबीडी हो गया इन सारी चीजों में से जब टीवी हमारी खराब हो जाते तो उसमें magnet आप लोग निकाल लेते हो ठीक है पीगर में लगा होता है तो उसमें से क्या करता है magnet निकालता है बैसिकल यो बोला का लगा होता है लेकिन हम बात करते हैं दोस्तों अपने electrical engineering में तो यहां पी हम इस प्रक करते हैं दोस्तों दो पोल कौन सा होगा एक नार्थ पोल होगा एक साउथ पोल होगा और दोस्तों आप लोगो इसकी property के बारे में सबसे ध्यान रखना है कि जो इसमें मैं बात करूंगा जब भी magnetic lines की ठीक है यानि चुमबकी बल रेखाओं की जब भी बात किया जाएगा चुमबकी बल रेखाओं जो होती है दोस्तों नार्थ पोल से चलके साउथ पोल पर समाप्त होती है इस point को आप लोग ध्यान रखेंगे कि हमारी चुमबकी बल रेखाओं जो होती है यहां से चलेंगी दोस्तों यहां से हमारी चलती हुई दिखेंगी और यहां पर हमारी उस पूल पे खतम हो जाएगी ठीक है फिर से हमारी जो चुम्बक की वल रिखाएं होती है हमारी एक दो नहीं होती है दोस्तों बलगी unlimited होती है कितनी होती है unlimited होती है ऐसे हमारी बहुत सारी चुम्बक की वल रिखाएं जो होती है निकलती रहती है यह तो बात हो गई चुम्बक के अंदर तो चुम्बक के अंदर जो होती है बहुत सारी चुमबकी बल रेखाओं के समूह को हम चुमबकी फ्लक्स कहते हैं जिसे हम फ्लक्स की जब भी बात की जाएगे तो उसे हम फाई से दिनोट करेंगे और यहीं दोस्तों हम जब बात करें थे इलेक्ट्रिक लाइन्स की या फिर हम बोलेंगे विद्दूद बल रेखाओं की बात कर रहे थे तो विद्दूद बल रेखाओं में क्या होता था कि हमारे विद्दूद बल रेखाओं के समूह को हम क्या करते थे दोस्तों, वहाँ पे हम करते थे flux कहते थे, ठीक है वहाँ पे भी हमारा flux होता था लेकिन वहाँ पे हमारा विदूद flux होता था ठीक है इस बात को ध्याम रिखेगा अब दोस्तों चुमबकी flux और विदूद flux में थोड़ा सा अंतर है दोस्तों इस बात को अभी आप लोगों को आगे चलके पता चलेगा हर एक चीज पता चलेग सर एके नार्थ फॉल होगा एक साउथ पोल होगा तो हमने क्या कहा दोसों जभी हम मैंगनेटो को हजार्वक कुक्रे कर देंगे लेकिन उसमें सदायों हमें दो ही पोल देख्ले को मिलेगा एक हमारय नार्थ Fourier साॉथ पोल होगा तो दोस्तों यहाँ से बोल सकते हैं कि मारे की मेरा एक मैगनेट है मैनने इसको तोड़ा इस मैगनेट का हमारा यह माल लेते हैं नार्थ को अब तो ए पूरा हमारा क्या हो जाएगा complete magnet हो जाएगा अब दोस्तों जब भी बात कि जाएगी हम magnet को तोड ताड़के यहां भी बताने की कोशिस कर रहे हैं कि मैगनेट को तोड़ रहे है मानलिजे दोस्तो यह मैरा नार्फ पोल है और एक मैरा और नार्फ पोल हो गया तो इसमें क्या होगा ठीक है अब दोनो एह दोनों आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि जब दो चुंबक लेकि आप लोग अगर उनका हमारा धुरूर यानि पोल जो हमारे समान होते हैं थीक है तो अगर आप लोग पोल को समान कर देंगे दोस्टो तो आयसे से करेंगे चुमपकब भागता चला जाएगा यह चीजिज आप लोगों ने किया है वही चीज होता है दोस्तों वहाँ पर क्या होता है कि वही मेरी पोलारेटी जो होती है पोल्स की जो पोलारेटी होती है वो डिफरेंट हो जाती है और डिफरेंट पोलारेटी पे क्या होगा यह मैगनेट जो होगा इसको धक्का देगा ठीक है यानि यह मैगनेट जो होगा इसको धक्का देगा जिसके कारण क्या होगा यह बाहर की मलब हमारा इससे दूर होता चला जाएगा ठीक है अब बात करते हैं दोस्तों यह तो नार्थ पूरो गया दोस्तों अगर यही मेरा सेम पूल की बात की जा रही अभी तो सेम पूल मेरा साउथ पूल हो जाता है साउथ साउथ की जब भी हमसे ही इनको दूर भेजा जाता है यानी चुमकी बल रेखाओं के द्वारा ही इनको दूर भेजा जाता है, ठीक है, अब देखेगा दोस्टों, यहाँ पे हम दूसरी क्या कर लेंगे यह इधर आएगा जो जाएंगे दूसरे को चिपका लेंगे धिक है तो यहां पर क्या हो जाएगा लिख्या प्रतिकयरशन को काम तभी हो गाइगी दोनों माइगने Autism ऐसे दिखा देंगे इस से क्या होगा कि रहा है ठीक है देखेगा आँ दोसों यहां पे किसे समझेगा की हम बात करें अगर हमारा different different polarity होगी यारिन different polls होगे तब हमारा जो होगा अ緁ग scена होगा और जब हमारे different polls होगे तब हमारा अonta तो इसके हमारे आप Chinese जो समझते हैं नहीं हुए उससे हम बोलेंगे जो चालक के चुम्बकी च्छेत्र नि किसी हमारे कड़क्य कारण कारण हो रही है इस चालक का चुम्बकी च्छेत्र होगा आगे चलक वह बताऊंगे अगर आप लोगों पहाड़ी पर जा जाती हुए आप लोगों ने उजरती है तो वहाँ पे जाएगा जो High Transmission उसके नीचे जाएंगे दोस्तों आप लो दोस्तों 2-3 मेंटर पहले ही हैं तो उसका आप लोगो मैगनेटिक लाइस जो होंगी दोस्तों आपको डिस्टर्ब करने के लिए तयार रहती है, ठीक है, तो यह कहां जा रहा है दोस्तों इस चुम्बक के चारों और क्या बन जाता है, चुम्बक की छेतर न्याईज होता है, कि अगर कोई विक्ति जाता है तो उसको क्या कर देगा प्रभावित कर देगा अब देखेगा दोस्तों कभी-कभी आप लोगोंने सुना होगा साधी विवाह के मौसंम में टेंट अगर किसी ट्रांस्मिस्सर लाइन के नीचे लगाई जाती तो जो रोड्स होते हैं वो जलने लगते हैं तुका भी एक simple सा कारण है कि वह भी क्या हो रहा है। हमारे ह्मारे transmission line लाईन के चुमबकी चेत्र में कुछ उसको cut करने लग रहा होगा हमारा राड जो है ट्यूब लाइट जीसे बोल रहे है ठीक है राड जलने लगता है ठीक है ए चीज़े आप लोगों ने आई होप कभी ने कभी सुना होगा दोसों तो इसका सिंपल सा मतलब है कि जो हमारे चुमब की लाइन्स है या मैगनेटिक लाइन्स है या हमारा जो लोगों तो ने या या तो उसके लिए हमारा चुमब की चे चेतर तायर चैह सींवल की बताय ँसको किस ने देखा था और को गया लेजा है तो उसमें जो कंडेक्टर होता है अगर उसमें हमारा धारा का प्रवाह किया जाता है दूस्तों तो धारा का प्रवाह जब किया जाएगा तो अस चुम्बक की च्हत्र बन जाता है और दूसों आपर अगर कोिभी है नीकिन्टिक और स्टन्ध का है अगर इसको आखरसित कर लेता है उसों अगर इसके क्या कहा किहा है कि सरपुथम चुमकी छेत्र को डिफाइन करने के लिए और रेश्टेड ने प्रयोग किया ठीक है और अपने प्रयोग में पाया कि जब किसी चालक के चालक में धारा प्रवाहित की जाती है मारा लिजी कि हमारा कोई हमने बताया कि मैगiantes है दोष्टों यह हमारा नारमल कंडिसन में है जब इसमें हम ये चालक में धारा प्रवाहित किया यहां इपर बैटर Cosine की ऐימ से यहीं पर स्टार्ट करते हैं और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में तब तक के लिए जैन जै भारत